दिल्ली के kanjhawala kand के बाद लगातार सड़कों पर लोग उतरे हुए हैं। इस बीच यूपी के बांदा में भी एक ऐसी ही वारदात देखने को मिली। यहाँ पर एक स्कूटी सवार महिला कर्मचारी को एक डंपर ने पहले जोरदार टक्कर मार दी और फिर इसके बाद उसे तीन किलोमीटर तक घसीटते हुए ले गया। स्कूटी के घर्षण से डंपर में भी आग लग गई, जिससे युवती की दर्दनाक मौत हो गई। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। ये दर्दनाक घटना नगर कोतवाली क्षेत्र के बांदा कानपुर मार्ग पर मवई गांव के नजदीक हुई। खबर के मुताबिक कृषि विश्वविद्यालय में तैनात महिला कर्मचारी पुष्पा सिंह यूनिवर्सिटी स्थित अपने घर से बाजार जा रही थी, तभी एक तेज रफ्तार डंपर ने उन्हें जोरदार टक्कर मार दी। टक्कर के बाद पुष्पा स्कूटी समेत डंपर में ही फंस गई, लेकिन फिर भी डंपर चालक ने गाड़ी नहीं रोकी और उसे तीन किलोमीटर तक घसीटते हुए ले गया। इसी बीच स्कूटी का सड़क से काफी घर्षण हुआ और इससे आग लग गई, जिससे महिला की मौके पर ही मौत हो गई। घटना के बाद डंपर का ड्राइवर मौके से फरार हो गया। स्थानीय लोगों की सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने फायर ब्रिगेड की टीम को बुलाकर ट्रक की आग बुझाई, जिसके बाद मृतका के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। मृतका पुष्पा सिंह के पति को भी दो साल पहले ही कोरोना ने अपनी चपेट में ले लिया था, उनकी मौत हो गई थी। मृतक आश्रित में ही पुष्पा की नौकरी यूनिवर्सिटी में लगी थी। पुष्पा सिंह मूल रूप से लखनऊ के गोमती नगर मोहल्ले की रहने वाली थी। इस घटना को लेकर यूनिवर्सिटी के लोगों में काफी गुस्सा है। यूनिवर्सिटी में जनसंपर्क अधिकारी डॉक्टर वी के गुप्ता ने बताया कि मृतका स्कूटी में पेट्रोल भरवाने व सब्जी खरीदने के लिए निकली थी, तभी ओवरटेक कर रहे डंपर ने स्कूटी पर टक्कर मार दी और घसीटते हुए साढ़े तीन किलोमीटर तक ले गया। रास्ते में कई लोगों ने डंपर का पीछा करके उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन वो रुका नहीं। उन्होंने कहा कि यूनिवर्सिटी के सामने कोई स्पीड ब्रेकर नहीं है, जिसकी वजह से ये हादसा हुआ। वहीं इस मामले पर बांदा के अपर पुलिस अधीक्षक लक्ष्मी निवास मिश्रा ने बताया कि मृतका कृषि विश्वविद्यालय में नौकरी करती थी। महिला की गाड़ी डंपर में फंस गई, जिसके घर्षण से डंपर और स्कूटी में आग लग गई। स्कूटी सवार महिला की दर्दनाक मौत हो गई। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और पुलिस इस मामले में आगे कार्रवाई के लिए जुट गई है।
इन खबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।